देश के प्रधानमंत्री ने किसे लैटर लिखा और कहा कि हम इस फिल्म का इंतजार कर रहे हैं। बॉलीवुड अभिनेता आमिर खान ने फिल्म महाभारत को अगले दस साल में कई भागों में बनाने का प्लान बनाया है, लेकिन वो महाभारत के सभी कालखंडों को मिलाकर अलग अलग तरीके से महाभारत की कहानी कहेंगे। जबकि दक्षिण के सुपरस्टार मोहनलाल का प्रोजेक्ट महाभारत अगले साल शुरू हो जाएगा। फिल्म की तैयारी शुरू हो चुकी है, लेकिन फिल्म की व्यापकता को देखते हुए समय लग रहा है। बता दें, साउथ के स्टार मोहन लाल ने कुछ समय पहले महाभारत को लेकर एम् टी वासुदेवन नायर की नॉवल रंदमुज़हम पर एक फिल्म बनाने की घोषणा की थी, जिसकी लागत करीब एक हजार करोड़ रुपए बताई गई है। मोहन लाल ने वादा किया है कि अगले साल ये फिल्म फ्लोर पर चली जाएगी और स्टार कास्ट भी तय हो जाएगी। पिछले दिनों बताया गया था कि फिल्म के निर्माता बी आर शेट्टी को पीएम ने एक लैटर लिखा था जिसमें कहा गया था कि वो इस फिल्म का इंतजार कर रहे हैं और ये फिल्म बनना देश के लिए गर्व की बात होगी। वैसे खबर आई थी कि सदी के महानायक अमिताभ बच्चन महाभारत में भीष्म पितामह का रोल करने वाले हैं, लेकिन अमिताभ बच्चन की तरफ से अभी इस बात का कोई जवाब नहीं आया है। अब देखना ये है कि आमिर खान और मोहनलाल में से कौन पहले इस फिल्म को बनाकर देश को गौरव में बनाता है।